इधर भोपाल कलेक्टर आशीष सिंह ने ई के वाई सी सेंटर पहुंचकर वार्ड कार्यालयों का जायजा लिया और टेक्निकल समस्याओं का समाधान करने के निर्देश दिए। साथ ही अधिकारियों को वार्ड कार्यालय में दूसरे वार्ड के भी फॉर्म भरने के निर्देश दिए गए। इस दौरान निगम कमिश्नर भी मौजूद रहे और बताया जा रहा है कि शहर में अब तक लाडली बहना योजना के लिए दो लाख से ज्यादा फॉर्म भरे जा चुके हैं, लेकिन अब सर्वर डाउन होने के कारण समस्याएं भी बढ़ रही हैं, जिसके चलते खुद कलेक्टर जायजा लेने पहुंचे।
हमारे साथ भोपाल कलेक्टर आशीष सिंह हैं और कुछ दिन पहले इन्होंने चार्ज संभाला है और आज ई के वाई सी सेंटर में लगातार निरीक्षण कर रहे हैं। सर, आज ई के वाई सी सेंटर का निरीक्षण किया जा रहा है, क्या खामियां निकल के आई और क्या कितने लोगों का अभी तक भोपाल में फॉर्म भरा जा चुका है?
देखिए, लाडली बहना योजना जो है वो बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है और निश्चित रूप से जो समाज में परिवर्तन लाने का प्रयास है तो हमारी पूरी टीम उसी लिए प्रयासरत है। बड़ी दिक्कतें आ रही हैं ई के वाई सी से संबंधित और कुछ जो हैं तकनीकी कारण भी हैं, लेकिन सभी का समाधान लगातार होता जा रहा है और बहुत ही सुविधा से सभी लोग अपना रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं। एक ये चीज़ देखने में आई कि एक वार्ड अगर किसी दूसरे वार्ड का व्यक्ति एक वार्ड में आके अगर रजिस्ट्रेशन कराना चाहता है तो अभी उसकी फैसिलिटी नहीं थी, तो वो भी मेरे द्वारा निर्देश दिए गए हैं कि दूसरे वार्ड का लॉगिन I D password ले लिया जाए और उसको भी यहीं पर करा दिया जाए, जिससे कि जो हितग्राही है उसको दूसरी जगह पर जाना ना पड़े और उसको भागदौड़ ना करनी पड़े। अभी तक लगभग हम लोग ढाई लाख के आसपास तक पहुंच गए हैं और हमारा जो टारगेट है वो इस मंथ एंड तक हम लोग कंप्लीट कर लेंगे।
सर, दूसरा कोरोना अभी जिस तरीके से पांव पसार रहा है, सबसे ज़्यादा मामले भोपाल में कोरोना के हैं अभी पूरे प्रदेश में करीब नब्बे मामले। सर, इसको लेकर प्रशासन क्या तैयारी कर रहा है कि ये मामले बढ़े ना, और क्या डॉक्टरों के साथ मीटिंग की गई है?
देखिए, अभी मामले पे पूरी नज़र हम लोग रखे हुए हैं। अच्छी बात यह है कि निश्चित रूप से केसेस हैं, बढ़े हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि उनमें से लगभग सभी अगर चार को छोड़ दे तो होम आइसोलेशन में ही है, इसलिए कोई बहुत ज़्यादा गंभीर स्थिति नहीं है। और अभी दो तीन दिन हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे, अगर हमें लगता है कि और ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं या नहीं थम रहे हैं तो फिर कुछ इस दिशा में प्रयास किए जाएंगे। अभी जो लोग हैं होम आइसोलेशन में उन पर हम लोग नज़र रखे हुए हैं, उनकी हम लोग मॉनिटरिंग अच्छे तरीके से कर रहे हैं और जो टेस्ट फैसिलिटीज़ हैं वो सभी की टेस्टिंग पर्याप्त रूप से हो जाए वो हम लोग देख रहे हैं। अगर आगे कुछ ऐसा लगेगा कि लोगों की स्थिति गंभीर हो रही है या कुछ जो हॉस्पिटलाइजेशन है उसकी संख्या अगर बढ़ रही है तो उस दिशा में कदम उठाए जाएंगे।
बंसल न्यूज़ के लिए वीडियो जर्नलिस्ट डिम्पल विश्वकर्मा के साथ दीपक द्विवेदी, भोपाल।